नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका कृषि जानकार यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त कपिल धाकड़। किसान साथियों, बहुत लंबे समय बाद वीडियो आ रहा है, बहुत सारी शिकायतें आ रही है कि समय पर अब वीडियो डाल नहीं रहे हैं। तो किसान मित्रों, थोड़ा सा जॉब के साथ में मैं उलझा हुआ हूँ, मेरा शुक्रवार शनिवार को छुट्टी रहता है, तो मैं कोशिश करता हूँ मेरे अधिकतर जो वीडियोज़ आप देखते हैं खेती बाड़ी के ऊपर शुक्रवार या शनिवार को आते हैं। तो किसान मित्रों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, बहुत सारे जो किसान मित्र हैं वो ह्यूमिक एसिड के बारे में पूछ रहे हैं। तो आखिरकार ह्यूमिक एसिड जो है वो होता क्या है, क्या कार्य करता है और इसका जो उपयोग है हमें कौन से समय में करना चाहिए और कितनी मात्रा में करना चाहिए। और सबसे मुख्य बात, असली जो ह्यूमिक एसिड है, मार्केट में बहुत सारे ह्यूमिक एसिड है, असली ह्यूमिक एसिड की पहचान कैसे की जाए वो भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। किसान मित्रों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारी ऊटी लहसुन है, वाइट ऊटी है किसान मित्रों, कुछ इस प्रकार की हुई है। अभी जस्ट एक दिन पहले हमने इसको पिलाया है, चौथी पिलाई हो चुकी है इसकी और इस कंडीशन में खड़ी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए किसान मित्रों, ह्यूमिक के बारे में बात कर लेते हैं। तो किसान मित्रों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये है ह्यूमिक एसिड। ह्यूमिक एसिड दानेदार भी आता है, बहुत सारे लिक्विड भी, लिक्विड फॉर्म में भी उपलब्ध है। तो किसान मित्रों, सबसे पहले बात कर लेते हैं आखिरकार ह्यूमिक होता क्या है, क्या ह्यूमिक फर्टिलाइज़र है, मतलब उर्वरक है या क्या है। तो किसान मित्रों, ह्यूमिक जो है वो फर्टिलाइज़र नहीं है, मतलब उर्वरक नहीं है। ये एक प्रकार का एसिडिक ऑर्गेनिक एसिड है, मतलब किसी खान से निकला निकाला जाता है। बहुत सारी इसकी चाइना के अंदर भी खाने हैं और अमेरिका के अंदर भी खाने हैं। इससे लियोनार्डाइट की जो खाने हैं वहाँ से निकाला जाता है। अब बात कर लेते हैं किसान मित्रों, आखिरकार ह्यूमिक जो है बहुत ज़्यादा प्रचलन में कार्य क्या करता है। कुछ कार्य होगा, कुछ कार्य इसका कोई मुख्य कार्य होगा तभी तो किसान मित्र इसको लहसुन में, प्याज में और बहुत सारे जो किसान मित्र हैं इसको अफीम में भी प्रयोग करते हैं। तो क्या इसका कार्य है वो समझते हैं। तो आप देखते हैं बहुत सारे जो है कोई सी भी मिट्टी है उसके अंदर कोई सी भी फसल होती है उसको अलग अलग प्रकार के जो पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है। जो मुख्य पोषक तत्व है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश। जो सेकेंडरी न्यूट्रिएंट है उसमें सल्फर आता है, मैग्नीशियम आता है और जिंक आता है। इसके अलावा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आते हैं किसान मित्रों, जिसके अंदर आपको हम देखा जाए तो जो आयरन आता है, कॉपर आता है, बोरॉन आता है, ये सब माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं। अब किसान मित्रों, होता क्या है, ह्यूमिक है एक अणुओं का समूह है, मतलब अणुओं का समूह मतलब जो एक ये अणुओं का समूह है, ये क्या करता है कि जितने भी पोषक तत्व मिट्टी के अंदर उपलब्ध हैं उन सभी को अपने साथ बांध लेता है। मतलब क्या होता है कि जैसे कि जो दूसरे पोषक तत्व जमीन के अंदर पड़े हैं उन सभी को जो ह्यूमिक एसिड है वो अपने साथ, अपने अणुओं के साथ में बांध लेता है और ये उनको उनकी जड़ों तक पहुंचाता है और जड़ों को मजबूत करता है और जड़ों के विकास में भी इसका बहुत बड़ा योगदान है। इसलिए जो किसान मित्र हैं ह्यूमिक एसिड का प्रयोग करते हैं।
अब किसान मित्रों, ह्यूमिक एसिड जो है इसका जो प्रयोग है कितना करना चाहिए, तो आप मार्केट में देखते होंगे अस्सी रुपये किलो से लेकर हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ रुपये तक का जो ह्यूमिक एसिड है वो मार्केट में उपलब्ध है। ब्रांड और क्वालिटी के ऊपर अलग-अलग प्रकार के जो ह्यूमिक एसिड है वो मार्केट में उपलब्ध हैं। अब आपको कौन सा प्रयोग करना चाहिए, कैसे असली और नकली जो ह्यूमिक एसिड मार्केट में आजकल जो है आपने देखा होगा बहुत सारे, अभी बीच में मंदसौर ज़िले में कहीं पर जो नकली जो उर्वरक हैं वो पकड़ा गया था। तो ऐसी कंडीशन में किसान मित्र क्या करे, असली नकली तो कुछ भी हर चीज़ आ, आ नकली आ रही है, असली भी आ रही है, तो कैसे पहचान की जाए वो हम बात करते हैं। उससे पहले मैं आपको ये बताता हूँ प्रयोग कितना करते हैं। अगर किसान मित्रों आपको बिल्कुल बहुत अच्छी क्वालिटी का लगभग चार सौ पाँच सौ रुपये किलो का अगर कहीं पर ह्यूमिक मिलता है तो पहले आप उसका टेस्ट कर लें जैसा मैं आपको बता रहा हूँ, और उसके बाद आपको बहुत सारे जो किसान मित्र हैं किलो में डाल देते हैं, चार किलो पाँच किलो डाल दिया, ऐसा डालने की ज़रूरत नहीं है किसान मित्रों। आपको बहुत अच्छी क्वालिटी का जो ह्यूमिक है अगर मार्केट में कहीं पर उपलब्ध है तो चार सौ से पाँच सौ ग्राम ह्यूमिक जो है वो काफ़ी होता है। बस होना चाहिए कि अगर ह्यूमिक असली है तो चार सौ पाँच सौ ग्राम बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो आप वो केवल चार सौ से पाँच सौ ग्राम प्रति बीघा आप उपयोग कर सकते हैं। अब आपको इसको उपयोग कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो किसान मित्रों आपको अगर उपयोग करना है तो आप इसका लिक्विड फॉर्म अगर आप लाएंगे, लिक्विड फॉर्म वाले भी मार्केट में बहुत सारे ह्यूमिक एसिड उपलब्ध हैं। मैं किसी पर्टिकुलर ब्रांड वगैरह का नाम नहीं लूँगा, पर बहुत सारे हैं। अगर आप चाहेंगे तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, पर उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा कि हाँ हम ब्रांड वाले भी वीडियो देखना चाहेंगे। तो लिक्विड अगर आपको कहीं मिलता है तो आप पानी के साथ में ड्रिप इरिगेशन मतलब पानी टपक बूंद के साथ में गिरा सकते हैं, जैसे कि आप क्लोरो वगैरह गिराते हैं। इसके अलावा जो दानेदार फॉर्म में आता है आप उसको किसी भी खाद के साथ में कोटिंग करके दे सकते हैं। तो किसान मित्रों हमने एक डिस्पोजल लिया है, बिल्कुल इसके अंदर ठंडा पानी भरा हुआ है। अब एक चुटकी हम जो है ह्यूमिक एसिड का जो दाने हैं वो डालने वाले हैं। आप यहाँ पर देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से ह्यूमिक एसिड जो है वो गिरता है किसान मित्रों, और बिल्कुल गलने के बाद ही तली में बैठेगा। आप देख सकते हैं बिल्कुल रेशे रेशों के माध्यम से ही उतर रहा है। अभी और आप आगे देखेंगे कुछ इस प्रकार से जो ह्यूमिक है, जो असली ह्यूमिक है वो कुछ इस प्रकार से घुलेगा, तली में आसानी से नहीं बैठेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं घुलने के बाद ही बैठेगा। आपको यहाँ पर इसको घोलने की ज़रूरत नहीं है, ये जो ह्यूमिक है वो अपने आप घुल जाएगा। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि वो समुद्र के अंदर जेली फिश आपने देखी होगी, कुछ जेली के आकार का इस प्रकार से एक आकृति जैसा बना रहा है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर जो जितने भी दाने हमने ज़्यादा नहीं डाले थे, एक चुटकी दाना डाले थे, आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से घुल रहा है। और ये जो दाने हैं ये तली में बिल्कुल नहीं बैठेंगे, ऊपर से घुलते हुए ही नीचे जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसको बिल्कुल भी हिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। बहुत सारे ह्यूमिक जो आते हैं आपको बार बार हिलाने पड़ते हैं तब जाके उनके दाने गलते हैं, ऐसा इसमें नहीं है। ये प्योर ह्यूमिक है और बहुत अच्छी क्वालिटी का ह्यूमिक है। ऐसे अगर ह्यूमिक आपको कहीं पर मिलते हैं, अगर आप टेस्ट करके ही ख़रीदना चाहते हैं तो कुछ इस प्रकार से टेस्ट करके ख़रीदें। बहुत अच्छा है किसान मित्रों, बहुत अच्छा रिजल्ट इसका आएगा।
इस प्रकार की ह्यूमिक अगर आप चार सौ एम, चार सौ ग्राम या पाँच सौ ग्राम भी डालेंगे तो काफ़ी होते हैं। किसान मित्रों, मार्केट में बहुत अलग अलग क्वालिटी के ह्यूमिक उपलब्ध हैं। आप अगर इससे हल्की क्वालिटी, बिल्कुल थर्ड क्लास क्वालिटी के जो आपको बहुत सस्ते में ह्यूमिक मार्केट में उपलब्ध है, ह्यूमिक के नाम से बिक रहे हैं, अगर आप वो उपयोग कर भी लेंगे, मैं आपको यहाँ पर 400-500 ग्राम का बोल रहा हूँ, अगर आप उसकी बजाय 10 किलो या 5 किलो भी प्रयोग कर लेंगे तब भी उसका रिज़ल्ट बहुत ना के बराबर आएगा। तो आप कोशिश करें अच्छी क्वालिटी का ह्यूमिक उपयोग करें। ये जो humic acid है ये काफ़ी बहुत अच्छा है। ज़्यादा किसी भी चीज़ के प्रयोग से आपकी जो ज़मीन है वो एसिडिक हो सकती है, अल्कलाइन हो सकती है, मतलब जो जिनकी प्रवृत्ति एसिड होती है, एसिडिक आप देखते हैं humic acid, इसकी जो प्रवृत्ति वो एसिडिक है। तो ज़्यादा ह्यूमिक एसिड के प्रयोग से आपकी जो ज़मीन का जो पीएच है वो बिगड़ सकता है। ज़्यादा अगर आप, आप कोई भी अल्कलाइन प्रोडक्ट ही उपयोग करते हैं जिसके अंदर क्षार की मात्रा ज़्यादा होती है, तब आपकी जो ज़मीन है वो उसका पीएच बिगड़ सकता है। ज़मीन का पीएच जो है वो सात होना ज़रूरी है या सात के आसपास होना ज़रूरी है। तो कोशिश करें लिमिटेड मात्रा में प्रयोग करें, हद से ज़्यादा किसी चीज़ का प्रयोग भी नुकसानदायक हो सकता है। तो किसान मित्रों, वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, साथ ही किसान मित्रों तक ज़रूर शेयर करिएगा। अगर आप और भी कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो आप ज़रूर लिखिएगा। जय जवान, जय किसान, धन्यवाद।